अब हम सॉल्व करते हैं अपने PRACTICE PAPER का Section B खंड ख, जिसमें हमारे दो दो नंबर के पांच क्वेश्चन आएंगे और दो क्वेश्चंस में हमें इंटरनल चॉइस भी मिलेगी। ठीक है, ये है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन से आगे। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन देखते हैं जिसमें हमें चॉइस मिली हुई है। ठीक कह रही हूँ मैं? हाँ जी बिल्कुल। ये देखो, या तो इसमें ए और बी के बीच में अथवा है, तो या तो आपको इस क्वेश्चन को पूरा सॉल्व करना है या इस वाले को करना है। ठीक है, तो दोनों ही आपके थर्ड चैप्टर से आ रहे हैं, दो चर वाले रैखिक समीकरण से। देखते हैं तो क्या है ट्वेंटी फर्स्ट का ए पार्ट कि यदि दो एक्स जमा वाई बराबर तेईस है, ठीक है, if two x plus y is equal to twenty three और चार एक्स घटा वाई बराबर उन्नीस है, ये दो इक्वेशंस हमें गिवन है, तो ये है चार एक्स माइनस वाई बराबर है उन्नीस। तो ध्यान देना, अभी ये नहीं कह रहा कि एक्स और वाई फाइंड करो, तो five y minus two x निकालो और y by x minus two find करो, यानी कि कुछ नहीं करना, आपने इन इक्वेशंस को सॉल्व करके पहले एक्स और वाई की वैल्यू निकालनी है। बिल्कुल डायरेक्ट सॉल्व हो रही है। देखो अपना एलिम, उससे एलिमिनेशन मेथड से वाई पॉजिटिव वाई नेगेटिव दोनों को जोड़ो, वाई से वाई कट गया, छः एक्स नौ और तीन बारह बराबर बयालीस, तो एक्स की वैल्यू आ गई बयालीस बटे छः, सिक्स सेवन जा फोर्टी टू, एक्स की वैल्यू सेवन आ गई। जब एक्स की वैल्यू सेवन आ गई तो इसको किसी भी इक्वेशन में रख दो एक्स की वैल्यू को। आ, ये हमारी इक्वेशन है दो एक्स जमा वाई बराबर है तेईस, यहाँ एक्स की जगह सात रख दो जमा वाई बराबर है तेईस, सात दूनी चौदह, तो वाई की वैल्यू आ जाएगी तेईस घटा चौदह, तेरह में से चार गए नौ, तो वाई की वैल्यू नौ आ गई और एक्स की वैल्यू सात आ गई। अब जो इसने पूछा है उसका जवाब दो। पहले तो उसने ये पूछा है पाँच वाई माइनस दो एक्स, ठीक है, तो पाँच वाई का मतलब हो गया पाँच गुणा नौ माइनस दो गुणा सात, पाँच निम पैंतालीस घटा चौदह और इकतीस, पहले का आंसर आ गया थर्टी वन। दूसरा है y by x minus two, y now by seven minus two, सात एल सी एम ले लो, नौ घटा सात दूनी चौदह, चौदह में से पाँच गए नौ, माइनस का पाँच बटा सात। ये हमारे दो आंसर आ जाएंगे। इसमें नई चीज़ केवल ये थी कि एक्स और वाई की वैल्यू निकालने की बजाय इन दोनों टर्म्स की वैल्यू हमने निकालनी थी। इसी के बी पार्ट पर आ जाते हैं। बी पार्ट का मतलब क्वेश्चन के दो पार्ट नहीं है, या तो आपने ए करना है या बी करना है। पी के किन मानों के लिए नीचे दिए गए समीकरण युग्म का अद्वितीय हल है, for which values of p this pair has unique solution. आपको ये पेयर गिवन है और ए पी की जगह पर क्या रखे कि इसका अद्वितीय हल हो या यूनिक सॉल्यूशन हो। अगर आपको दो रैखिक समीकरण दे रखे हैं, दो लीनियर इक्वेशन दे रखी है, A one x plus B one y plus C one is equal to zero, A two x plus B two y plus C two is equal to zero. तो यूनिक सॉल्यूशन के लिए क्या होता है कि A one by A two और B one by B two equal नहीं होने चाहिए। अब इन दोनों में से A one B one C one निकाल लो पहले तो। ए वन है फोर, बी वन है पी और सी वन है आठ। ए टू है दो, बी टू है दो और सी टू है पी। अब इसके अंदर पुट कर लो कि भैया A one by A two यानी चार बटा दो बराबर नहीं होना चाहिए पी बटा दो के। दो दूनी चार, दो आ गया, दो is not equal to P by two, two को यहाँ ले जाओ, दो दूनी चार, four is not equal to P. कहने का मतलब क्या है कि पी बराबर है चार नहीं होना चाहिए यदि पी का मान चार के अलावा कोई भी संख्या है तो कोई भी संख्या हो तो हमारे कितने हल आएंगे, अद्वितीय हल आएंगे, एक यूनिक सॉल्यूशन मिलेगा। बस p की जगह चार नहीं रखना, चार के अलावा हर आंसर हमारा, यानी कि p की एक वैल्यू नहीं आ रही, p की इनफाइनाइट वैल्यूज आ रही हैं जिसमें चार शामिल नहीं है, चार को छोड़कर p की जगह कुछ भी रख दो, यूनिक सॉल्यूशन आपको मिलेगा। तो ये था क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन। दोनों में से एक करके आना है, फिर बता रही हूँ मैं आपको, या तो ऊपर वाला या नीचे वाला। अब करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू। ये भी बेहद आसान है। दिए गए चित्र में डी ई समानांतर ए बी है, D E parallel A B है, तो एक्स की वैल्यू निकालो। थेल्स theorems क्या कहती है कि यदि किसी त्रिभुज में एक भुजा के समानांतर लाइन खींची जाती है तो अन्य दो भुजाओं को समान अनुपात में बांटती है, यानी कि बेटा A D by D C, A D by D C, ठीक है, is equal to B E by E C. ये वैल्यू तीन एक्स जमा उन्नीस बटे नीचे वाली वैल्यू एक्स जमा तीन बराबर है। सेम क्वेश्चन वो था ट्रापीजियम वाला, इसी तरह का था, उसमें समरूपता का प्रयोग किया था, ये भी ध्यान रखना। आर पार गुणा कर दो, इसको एक्स से गुणा कर दो, एक्स ब्रैकेट तीन एक्स जमा उन्नीस और तीन एक्स जमा चार को गुणा कर दो एक्स जमा तीन से, तो ये बन गया तीन एक्स स्क्वेयर जमा उन्नीस एक्स बराबर में आ जाएगा। इनकी गुणा कर दो, इसको दोनों से करो तो ये हो जाएगा three x square plus nine x plus four x और plus twelve. Three x square से थ्री एक्स स्क्वेयर कैंसिल हो गया, उन्नीस एक्स नौ और चार ये हो गया तेरह एक्स जमा बारह, उन्नीस में से तेरह को माइनस करो छः एक्स बराबर है बारह, छः दूनी बारह, और आपकी एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, दो आ जाएगी। आगे चलते हैं, अब हम सॉल्व करेंगे बेटा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री। देखो भाई क्या है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री। दो सकेंद्रीय वृत्तों की त्रिज्याएं पाँच सेंटीमीटर और तीन सेंटीमीटर हैं। Two concentric circles are of radii five centimetre and three centimetre. दो सर्कल्स हैं, एक बड़ा सर्कल है जिसका रेडियस पाँच सेंटीमीटर है, एक छोटा सर्कल है जिसका रेडियस तीन सेंटीमीटर है। ठीक है, यहाँ तक बात समझ में आ गई। अब आगे क्या कहता है कि बड़े वृत्त की उस जीवा की लंबाई ज्ञात करो जो छोटे को स्पर्श करती हो। Find the length of chord of larger circle which touches the smaller circle. अब ये जो बाहर वाला सर्कल है, मान लो मैं ऐसे सर्कल बना दूं तो उसमें सैकड़ों ऐसे जीवाएं बनेंगी, ठीक है, सैकड़ों कोड्स बनेंगी। हमें ऐसी कोड लेनी है जो बाहर वाले के लिए तो कोड और अंदर वाले को टच करती हो। समझ में आ गई बात कि भाई ये देखो छोटे सर्कल को तो ये लाइन टच कर रही है तो इसकी तो स्पर्श रेखा हो गई, और बड़े सर्कल को काट रही है तो इसकी लंबाई हमने निकालनी है। मान लो ये ए है, ये बी है, ये पॉइंट एम ले लिया, ये सेंटर है ओ। तो ओ से जब हम यहाँ ए पर जाते हैं तो ये बड़ा वृत्त की त्रिज्या है जो कि पाँच है, और ये यहाँ पर क्योंकि टेंजेंट है और ये छोटे वृत्त का त्रिज्या है जो कि अपनी आ, कितनी है, तीन है। तो ये एंगल यहाँ नाइन्टी आएगा क्योंकि किसी सर्कल पर टेंजेंट से जो रेडियस जाता है वो टेंजेंट पे परपेंडिकुलर होता है। और एक theorems और आप प्रूव कर चुके हो कि अगर मैं इसको ओ को भी बी से मिला दूं तो ये वाला ट्रायंगल ओ ए एम और ट्रायंगल ओ बी एम दोनों के दोनों क्या हैं, कॉन्ग्रुएंट है। ये पार्ट हम पहले कर चुके कि ये वाला ट्रायंगल और ये वाला, ये दोनों ट्रायंगल्स कॉन्ग्रुएंट है। तो अगर मैं केवल ए एम निकाल देती हूँ तो एम बी भी उतना ही होगा और ए एम का डबल हो जाएगा ए बी। क्लियर हो गया। तो ये लेफ्ट वाला ट्रायंगल ले लो, ए ये वाला A M O right angle triangle है, ये फाइव है और ये थ्री है, ये हाइपोटेन्यूज है और ये परपेंडिकुलर है। तो पाइथागोरस theorems लगा दो भाई इस पर। तो पाइथागोरस theorems क्या कहती है कि भैया फाइव का square is equal to three का स्क्वायर प्लस ए एम का स्क्वायर। ये हो गया पच्चीस नौ और ये ए एम पच्चीस में से इधर ले आओ नौ गया तो सोलह बराबर है ए एम स्क्वायर, दोनों तरफ अंडर रूट करो तो ए एम की वैल्यू फोर आ जाएगी। और जब ए एम की वैल्यू फोर आ जाएगी तो बी एम की वैल्यू भी फोर, दोनों फोर हो गए तो जो ए बी है, जो ए बी है वो ए एम का डबल हो जाएगा और दो चौके कितना आ जाएगा, एट सेंटीमीटर आ जाएगा। ठीक है, क्योंकि बाकी का क्वेश्चन भी अपना सेंटीमीटर में है। तो ये है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, बेहद आसान है। अब आ जाइए, ये सब एनसीईआरटी से जो जितने भी बड़े सेक्शन है ना, मैंने देखा बी है, सी है, डी है, ये सब अपने एनसीईआरटी से आ रहे हैं। जो आपके एमसीक्यू हैं, ध्यान दे लो, एमसीक्यू हैं आउट ऑफ एनसीईआरटी। और जो अदर सेक्शंस हैं।
वो अदर सेक्शंस हैं वो फ्रॉम एनसीईआरटी है। समझ में आ गई मेरी बात? तो थोड़ा सा छोटे क्वेश्चंस के लिए आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर 24, यदि x बराबर है a साइन थीटा है और y बराबर है b साइन थीटा हो तो इसकी वैल्यू ज्ञात करो। क्या है ये, इसको नोट करो। A square by x square minus b square by y square is equal to, अब x की और ए बी की उसकी y की वैल्यू रख दो, ऊपर तो आ गया ए स्क्वायर, नीचे x की जगह आ गया ए साइन थीटा का स्क्वायर माइनस ऊपर आ गया बी स्क्वायर, नीचे y की जगह आ गया बी टेंजेंट थीटा का स्क्वायर। बहुत आसान है। ए स्क्वायर इसका स्क्वायर करो तो ये बनेगा A square sine square theta minus B square, ये बनेगा B square tangent square theta. दोनों कट गए, एक आ गया, दोनों कट गए, एक आ गया। बहुत आसान है, देखना ध्यान से। ये बन जाएगा one by sine square theta और ये बन जाएगा one by tangent square theta. One by, बल्कि इधर लिख देती हूँ, वन बाय साइन स्क्वायर हो जाएगा कोसिकेंट स्क्वायर थीटा और ये हो जाएगा cotangent, cosecant square minus cotangent square कितना होता है, वन होता है। तो कितना सिंपल सा क्वेश्चन था। आगे बढ़ते हैं। थोड़ा सा करने से पहले ये ध्यान रखा करो कि करते चले जाना है अपने आप। अगर आपको आइडेंटिटीज लर्न है, कॉन्सेप्ट क्लियर है तो अपने आप क्वेश्चन आपका सॉल्व हो जाएगा। नेक्स्ट सॉल्व करते हैं अब क्वेश्चन। अभी मैंने आपको ये ट्वेंटी फोर्थ का बी पार्ट करवा दिया है जो अभी अभी हमने अपना किया था, ये वाला। ये जो क्वेश्चन है ये अपना ट्वेंटी फोर्थ का बी पार्ट मैंने आपको करवा दिया, ट्वेंटी फोर्थ का ए पार्ट रह गया, ये ट्वेंटी फोर्थ का ए पार्ट है। अभी हम इसको देखते हैं, ठीक है। ये हिंदी में है, यही इंग्लिश में है, तो ये अपना कैसे करेंगे, एक मिनट इसको इरेज कर देती हूँ मैं। अब देखो भाई ट्वेंटी फोर्थ के ए पार्ट पे आ जाओ, बहुत आसान है ये भी। यदि sine A minus B one by two है, एक बटा दो है, कोस ए प्लस बी भी एक बटा दो है और ए प्लस बी नब्बे से कम है, यानी एक और बी का सम नब्बे से कम है, ए ग्रेटर देन बी है, ए की वैल्यू बी से बड़ी है, तो ए और बी की वैल्यू निकालो। बहुत आसान क्वेश्चन है, काफ़ी पॉसिबिलिटी होती है इस तरह का क्वेश्चन आने की। Sine A minus B one by two है, आप सबको पता होना चाहिए कि जो साइन थर्टी डिग्री है वो वन बाय टू होता है। इसका मतलब जो ये ए माइनस बी है ये और कुछ नहीं बल्कि थर्टी डिग्री का एंगल है, तो ए माइनस बी की वैल्यू आ गई थर्टी। ऐसे ही आपको दे रखा है cos A plus B one by two है और कोस की वैल्यू सिक्सटी पर होती है वन बाय टू। इसका मतलब ये जो एंगल है ये ए प्लस बी ये कितना है सिक्सटी। ये जो दोनों बॉक्स में है ये आपकी इक्वेशंस बन गई। इनको आपने अपना थर्ड चैप्टर के मेथड से एलिमिनेशन या सब्स्टिट्यूशन से सोल्व करना है, ऐड कर दो, बी से बी कट गया, ए और ए हो गया two A is equal to ninety, A हो गया नाइन्टी बाई टू यानी फोर्टी फाइव डिग्री। ए की वैल्यू को कहीं भी पुट कर दो, यहाँ मैं राइट में पुट कर लेती हूँ। आ, ये आ गया ए प्लस बी सिक्सटी है, ए फोर्टी फाइव है, तो बी की वैल्यू आ गई सिक्सटी माइनस फोर्टी फाइव यानी पंद्रह डिग्री। तो ए फोर्टी फाइव बी फिफ्टीन, ये ध्यान रखना उसने बोला था ए बी से बड़ा है तो ए बी से बड़ा आ रहा है, तो ये दोनों हमारा आंसर हो जाएंगे। सेकंड पार्ट मैं आपको पहले ही करवा चुकी हूँ। तो ये था क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर। इसमें एक बात का ध्यान रखना कि ये आपको यहाँ पर इंटरनल चॉइस मिली हुई है, या तो आपको ए पार्ट करना था या बी। यहाँ इंग्लिश में भी देख सकते हो ए और बी, तो दो क्वेश्चन में दो इंटरनल चॉइस मिल गई। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव पर। बीस मीटर गुणा सोलह मीटर आयाम वाले आयताकार मैदान के कोने पर एक गाय को चौदह मीटर लंबी रस्सी से बांधा गया है। उस खेत का क्षेत्रफल ज्ञात करो जिसमें गाय चर सकती है। A cow is tied with a rope of length fourteen meter at the, at the corner of a rectangular field of dimensions twenty meter by sixteen meter. Find the area of field in which cow can graze. तो भाई ये तो अपने खेत की लेंथ हो गई मान लो, और ये अपने खेत की ब्रेड्थ हो गई, ठीक है, ठीक है भाई। तो अब इसको नाम दे दो ए, एक मिनट पेन ले लेते हैं, इसको नाम दे दो ए बी सी डी। ये लेंथ है बीस मीटर और ये है सोलह, और यहाँ गाय को बांधा गया। मैं गाय नहीं बनाऊंगी, ठीक है, आप इसको गाय समझ लो। तो ये रस्सी की लंबाई फोर्टीन मीटर है, तो ये गाय कितनी जगह में घूम सकती है? जब ये रस्सी यहाँ बंध रही है तो ये गाय मैक्सिमम इधर तक जाएगी या इधर तक, तो इस एरिया में आपकी गाय घूम सकती है। और ये एरिया एक क्वाड्रेंट है। क्वाड्रेंट माने अगर इस गाय को मैं चारों तरफ घुमा सकती तो ये पूरा सर्कल बन जाता, और ये उस सर्कल का चौथा हिस्सा है क्योंकि ये एंगल अपना नाइन्टी डिग्री है। और गाय ज़्यादा से ज़्यादा फोर्टीन लेंथ तक जा सकती है क्योंकि उसकी रस्सी की लंबाई चौदह है। तो आर चौदह हो गया, थीटा नाइन्टी हो गया, ये सेक्टर यानी कि त्रिज्या खंड बन गया। तो गाय द्वारा चरा जाने वाला क्षेत्रफल पूरा लिखना है, थीटा बटे तीन सौ साठ गुणा पाई आर स्क्वायर, नब्बे बटे तीन सौ साठ, बाईस बटे सात गुणा चौदह गुणा चौदह, नब्बे चौके सात दूनी चौदह, दो दूनी चार और दो से ये कट गया ग्यारह, और ग्यारह और चौदह की गुणा आ जाएगी एक सौ चौवन वर्ग मीटर। ये आपका आंसर आ जाएगा कि इतनी जगह में गायें चर सकती है। ये क्वेश्चन एनसीईआरटी से नहीं है, बट सेम ऐसे क्वेश्चन एनसीईआरटी में भी है। अब हम अपना सॉल्व करेंगे सेक्शन सी।
ये देखो जिसमें तीन तीन नंबर के छः क्वेश्चन हैं और एक्चुअल में तो ये आठ ही क्वेश्चन हो जाएंगे क्योंकि आपको इसमें चॉइस मिलेगी। देखो छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईसवें में भी चॉइस है और आगे भी चॉइस है। अब मैं शुरू करने जा रही हूँ सेक्शन सी। आ, देखो भाई क्या है सेक्शन सी में। सिद्ध कीजिए कि दो वर्गमूल पाँच घटा तीन एक अपरिमेय संख्या जबकि वर्गमूल पाँच को अपरिमेय दिया गया है। Given that root five is irrational, prove that this number is irrational. ठीक है, नोट कर लिया, थोड़ा छोटा कर लेते हैं। Two root five minus three. हम कर रहे हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स और आप मैं हिंदी में लिखूंगी, इंग्लिश में साथ साथ बोल दूंगी। माना two root five minus three, माना दो वर्गमूल पाँच घटा तीन एक अपरिमेय संख्या नहीं है। If possible let two root five minus three is not an irrational number. अब दो ही तरह के नंबर होते हैं, तो परिमेय या अपरिमेय, रैशनल या इरेशनल। जो नंबर इरेशनल नहीं है, अपरिमेय नहीं है, तो उसका मतलब वो एक कैसी संख्या है, यह एक परिमेय संख्या है। अब अगर कोई संख्या परिमेय है तो हम उसे ए बटा बी के रूप में लिख सकते हैं। बी नॉन जीरो है और ए और बी सह अभाज्य क्या है, पूर्णांक है, सह अभाज्य पूर्णांक है। समझ आ गई बात। इंग्लिश में बताऊं तो यहाँ हम लिख देंगे कि two root five minus three is a rational number, it is equal to a by b. तो ये हो जाएगा where a and b are co prime integers. ठीक है, अब इन क्वेश्चंस की क्या ट्रिक होती है कि रूट को एक तरफ रखना है, बाकी सभी टर्म्स को राइट में ले जाओ। तो two root five is equal to तीन को राइट में ले जाओ, तीन जमा ए बटे b, three plus a by b. और अब इस दो को भी राइट में ले जाओ, रूट फाइव को तो लेफ्ट में रखो। आ, आप इसको पहले बल्कि ऐसे कर लो, यहाँ पर बी को ना एलसीएम ले लो, तो ये बन गया थ्री बी प्लस ए, इसके नीचे वन था ना। अब इस दो को राइट में ले जाओ तो ऊपर तो आ जाएगा थ्री बी प्लस ए और नीचे आ जाएगा टू बी। ये आ गई रूट फाइव की वैल्यू, रूट फाइव इसके बराबर आ गया। अब यहाँ आप देखो कि रूट फाइव तो उसने पहले ही बोल रखा है कि अपरिमेय है, इसको देखते हैं ये कैसा नंबर है। ए और बी पूर्णांक है, सह अभाज्य है, बी जीरो नहीं है। सुन रहे हो मेरी बात, बी जो है वो जीरो नहीं है। जब बी जीरो नहीं है और ये दोनों पूर्णांक है तो थ्री बी प्लस ए, भाई किसी पूर्णांक को तीन से गुणा करो और उसमें पूर्णांक जोड़ो, इंटीजर जोड़ो तो इंटीजर आएगा, और उसको भाई डिवाइड कर दो टू बी से, तो ये एक कैसी संख्या बन जाएगी, परिमेय संख्या। ये एक परिमेय संख्या है, लेकिन हमें दिया गया है कि वर्गमूल पाँच अपरिमेय दिया गया है, but root five is given to be an irrational number. तो जब इसको अपरिमेय दिया गया और ये हमें पता है कि परिमेय संख्या कभी भी अपरिमेय संख्या के बराबर नहीं होती, तो ये दोनों बराबर नहीं है, इसका मतलब ये कॉन्ट्राडिक्शन है, ये एक अपवाद है। कहाँ है अपवाद? कि शुरू में ही जो हम सपोज कर रहे थे, हमारी मान्यता, हमारी कल्पना गलत है, आवर अजम्पशन इज रॉन्ग, ये बात आप लिख लेना। इसका मतलब two root five minus three कैसी संख्या बन गई, अपरिमेय संख्या है। जो बीच में मैंने बातें बोली हैं वो आपने लिखनी है, ठीक है, आसान सा है। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन पर। ये है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन। यदि अल्फा बीटा इस बहुपद के शून्यक हैं तो अल्फा स्क्वायर जमा बीटा स्क्वायर का मान ज्ञात करो। If alpha beta are the zeros of this polynomial, find alpha square plus beta square. बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एनसीईआरटी से नहीं है ये, लॉजिक को पकड़ना। ये तो हमें बहुपद दे रखा है दो एक्स स्क्वायर माइनस सात एक्स जमा बी, इसकी तुलना हम करते हैं ए एक्स स्क्वायर जमा बी एक्स प्लस सी से, तो जो ए की वैल्यू है वो दो आ जाएगी, बी की वैल्यू माइनस सात आ जाएगी और सी की वैल्यू तीन आ जाएगी। ठीक है, अल्फा बीटा क्या है इसके शून्य के स्टेटमेंट आपने देख ली है। हमें alpha square plus beta square का मान निकालना है। ठीक है, इसको मैं यहाँ नोट कर देती हूँ, alpha square plus beta square. अब हमें पता है कि अल्फा बीटा शून्यक हैं, alpha beta are the zeros, और जीरोज और कोफिशिएंट में हमें रिलेशन पता है, शून्यक और गुणांकों में हमें संबंध पता है कि alpha plus beta minus B by A, तो माइनस बी की वैल्यू माइनस सात है तो एक और माइनस सेवन बाई टू यानी alpha plus beta seven by two आ जाएगा, और alpha beta C by A यानी थ्री बाई टू आ गया। अब ये तो अल्फा प्लस बीटा आ गया और अल्फा बीटा आ गया, हमें alpha square plus beta square निकालना है। कैसे निकालें? वैसे तो ये डायरेक्ट आइडेंटिटी है, फिर भी अगर आपको भाई याद नहीं है तो आप एक बात समझ लो कि आपको पता होगा कि अल्फा प्लस बीटा स्क्वायर का क्या फार्मूला होता है, alpha square plus beta square plus two alpha beta, ये हमें पता है, वी नो, हिंदी में लिख देना, हम जानते हैं, पता है ना। अब इसमें से ये देखो भाई, अल्फा प्लस बीटा की जगह तो सेवन बाई टू रख दो, इसकी जगह इसकी जगह तो रख दो सेवन बाई टू का स्क्वायर, और ये जो है alpha square plus beta square ये हमने फाइंड करना है, तो इसको आप यूं का यूं लिख लो, और टू इंटू में अल्फा बीटा, तो अल्फा बीटा की वैल्यू थ्री बाई टू है तो two into three by two, ये जो वाइट कलर है ये वैल्यूज मैंने पुट की हैं। ठीक है, अभी मैं आपको डायरेक्ट आइडेंटिटी भी बताऊंगी। तो लेफ्ट में तो बच गया फोर्टी नाइन बाई फोर, और ये हो गया अल्फा स्क्वायर जमा बीटा स्क्वायर, और ये दो से दो कट गया, तीन आ गया। इस तीन को लेफ्ट में ले आओ, उनचास बटे चार घटा तीन बटे एक, ये आ गया अल्फा स्क्वायर जमा बीटा स्क्वायर। चार लघुत्तम ले लो, उनचास माइनस चार तीन बारह, alpha square plus beta square, और नौ में से दो गए सात, सैंतीस बटे चार।
सैंतीस बटे चार, ये वैल्यू आ जाएगी हमारी alpha square plus beta square की। और इसका डायरेक्ट आइडेंटिटी भी होती है alpha square plus beta square की। आ, वो क्या होती है कि अल्फ़ा प्लस बीटा का होल स्क्वायर माइनस दो अल्फ़ा बीटा। तो जिन बच्चों को ये आइडेंटिटी आती है वो डायरेक्ट भी कर सकते हैं। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, इस टाइप का क्वेश्चन आने की पूरी पॉसिबिलिटी है बोर्ड में। क्लियर हो गया भाई? हमें पॉलिनोमियल पता था, उसके कोफिशिएंट्स निकाल लिए, शून्य कोफिशिएंट और इसमें जीरोज में रिलेशन हमें पता है, उससे हमने वैल्यूज निकाल ली और फिर ये आइडेंटिटी लगाकर alpha square plus beta square हमने फाइंड कर लिया। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट पर। अब हम सॉल्व करते हैं क्वेश्चन ट्वेंटी एट। इसमें भी आपको इंटरनल चॉइस दी गई है, या तो ये वाला ए पार्ट करना है या ये वाला बी। तो पहले अब हम इसका ए पार्ट देखते हैं। एक दुकानदार पढ़ने के लिए किताबें किराए पर देता है, वह पहले दो दिनों के लिए एक निश्चित शुल्क लेता है, उसके बाद प्रत्येक दिन के लिए एक अतिरिक्त अतिरिक्त शुल्क लेता है। इसकी इंग्लिश भी पढ़ दूँ। A shopkeeper gives books on rent for reading, he takes a fixed charge for the first two days. भाई मैं किताब दे रही हूँ तो मैं पहले दो दिन, भाई दो दिन किताब पढ़ोगे तो मान लो मैंने दस रुपये बोल दिया तो आपको दस रुपये ही देने हैं, दो दिन तक दस ही देने हैं, दो दिन रखोगे तो। लेकिन अगर तीसरे दिन रखोगे तो दो दिन के तो दस रुपये देने ही पड़ेंगे और तीसरे दिन का बाद से पर डे का किराया अलग अलग लग जाएगा। समझ में आ रही है मेरी बात कि भाई मान लो मैंने पाँच दिन बुक ली तो दो दिन का तो दस रुपये लग गए और फिर एक दिन के मान लो पाँच रुपये तो पाँच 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 ऐसे करके पर डे अलग अलग लगेगा। And additional charge for each day thereafter. Latika ने छः दिनों तक रखी गई किताब के लिए बाईस रुपये का भुगतान किया और आनंद ने चार दिनों तक रखी गई किताब के लिए सोलह रुपये का। Latika paid rupees twenty two for a book kept for six days while Anand paid rupees sixteen for the book kept for four days. निर्धारित शुल्क और प्रत्येक अतिरिक्त दिन के लिए शुल्क ज्ञात करें। Find the fixed charges and the charges for each extra day. Statement समझ आ गई? सेम ऐसा ही क्वेश्चन आपकी एनसीईआरटी में भी। एक बात मैं यहाँ क्लियर कर दूं कि बेशक न्यू बुक है लेकिन जो चैप्टर नंबर थ्री है उसके सभी क्वेश्चंस ओल्ड बुक में भी जो हैं स्टेटमेंट्स हैं वो भी आपने ज़रूर करना है, क्योंकि जो मेथड है क्रॉस मल्टीप्लिकेशन वो डिलीट हुआ है, क्वेश्चंस डिलीट नहीं हुए हैं। उन स्टेटमेंट्स को आपको श्योरली दिया जा सकता है एग्जाम्स में। समझ में आ गई मेरी बात? तो अब सुनो मेरी बात, दुकानदार दो तरीके से किराया ले रहा है तो हम मान लेते हैं कि माना निर्धारित किराया।
लेट फिक्स्ड चार्ज, दोनों मीडियम में दिक्कत होती है लेकिन फिर भी मैं पूरी कोशिश कर रही हूँ आपको कराने की, कि हमने मान लिया फिक्स्ड चार्ज एक्स रुपीज़ है, प्रत्येक दिन का प्रत्येक fix charge for each extra day, charge for each extra day, प्रत्येक अतिरिक्त दिन के लिए किराया हमने मान लिया वाई रुपीज़ है। अब है अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, लतिका नाम की लड़की ने छः दिन तक किताब रखी, तो लतिका का जिक्र कर दो या फिर आ, लिखना चाहो तो लिख सकते हो कि भैया लतिका ने या लतिका के लिए छः दिन का किराया, अब इस लॉजिक को पकड़ना, छः दिन का किराया है रुपये बाईस, ठीक है, लतिका ने छः दिन के लिए बाईस रुपये दिए हैं। छः दिन का क्या मतलब है भाई, अगर वो छः दिन के लिए बुक ले रही है तो उसके दो हिस्से करने पड़ेंगे, दो दिन और चार दिन। दो दिन का फिक्स किराया है जो कि एक्स है और चार दिन का किराया पर डे लगेगा। अगर एक दिन का किराया वाई रुपये है तो चार दिन का चार वाई है, और फिर इन दोनों को जोड़कर उसने बाईस रुपये दिए हैं, तो ये बन जाएगा एक्स जमा चार वाई बराबर है बाईस, और ये हो जाएगा समीकरण नंबर एक। इसी तरह आनंद नाम के बच्चे ने आ, चार दिन के लिए, आनंद का चार दिन का किराया, उसने चार दिन तक बुक्स ली हैं तो उसने भैया पे किए हैं सोलह रुपये, तो इसको भी फिर अब आप इक्वेशंस में बदल दो, दो जमा दो तो एक्स जमा दो वाई, ठीक है ना, चार का मतलब दो दिन तो फिक्स हो गए और दो दिन पर डे के हिसाब से, पर डे वाई के हिसाब से किराया लग गया, तो ये हो गया सोलह और ये हो गई इक्वेशन नंबर टू। बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है। अब इसको ना एलिमिनेशन से सॉल्व कर दो, पहली इक्वेशन लिख लो, अब ये अपनी दूसरी इक्वेशन लिख लो, सब्ट्रैक्ट कर दो, माइनस माइनस माइनस, चार में से फोर में से टू गया टू, बाईस में से सोलह गए छः, वाई बराबर है छः बटे दो यानी तीन रुपये, यानी एक दिन का किराया तीन रुपये है। और इस वैल्यू को इस समीकरण में रख दो, x plus four y is equal to twenty two, x plus four into three is equal to twenty two, x plus twelve is equal to twenty two, बारह को राइट में ले जाओ, बाईस दस ही पाया ये तो बाई चांस ये तो दस ही रुपये मिला, यानी कि जो फिक्स किराया है, जो फिक्स्ड चार्ज है, थोड़ा इंग्लिश में भी लिख देती हूँ मैं यहाँ, जो फिक्स्ड चार्ज है वो तो दस रुपये है और ईच डे का जो चार्ज है वो तीन रुपये, मैं पाँच बोल रही थी, ईच डे का जो चार्ज है वो तीन रुपये है। तो ये आपका फाइनल आंसर आ जाएगा। आप चेक भी कर सकते हो, छः दिन का मतलब दो जमा चार है तो दो दिन के तो दस रुपये देगी वो लतिका, और चार दिन में एक दिन का तीन रुपये तो चार तीन बारह हो गया ना, ट्वेंटी टू। तो ऐसे आप अपने आंसर को क्रॉस चेक भी कर सकते हो। तो आसान सा क्वेश्चन था, ज़्यादा मुश्किल नहीं था। इसका जो अथवा वाला पार्ट है ना उसको देखते हैं, वो थोड़ा सा कई बच्चों को दिक्कत होती है। दो अंकों की संख्या का क्वेश्चन है वो, पहले मैं हिंदी में पढ़ दूँ फिर नेक्स्ट पेज पर इंग्लिश में स्टेटमेंट है कि दो अंकों की संख्या और अंकों को उलटने पर प्राप्त संख्या का योग छियासठ है। यदि संख्या के अंकों का अंतर दो है तो संख्या ज्ञात करो। दो नंबर की कोई संख्या है, मान लो पैंतालीस है, उसको उलट दो तो चौवन बन गया, दोनों को जोड़ दो तो निन्यानवे बन रहा है हमारा, उसका छियासठ बन रहा है। और जो अंक है जैसे यहाँ चार और पाँच है तो इनका तो अंतर एक है, वहाँ अंकों का अंतर दो है, तो संख्या बतानी है समीकरण की मदद से। एक बार यही स्टेटमेंट मैं इंग्लिश में भी रीड कर देती हूँ। The sum of the sum of two digit number and the number obtained by reversing the digits is sixty six. भाई दो डिजिट का कोई नंबर है और उसके डिजिट डिजिट्स को रिवर्ट कर दिया तो दोनों को जोड़ दो तो सिक्सटी सिक्स आएगा, और दोनों डिजिट्स का डिफरेंस टू है तो नंबर आपने फाइंड करना है। क्लियर हो गया? तो देखते हैं इस क्वेश्चन को। सबसे पहले तो अगर जिन बच्चों को दो डिजिट का नंबर नहीं पता कैसे बनता है तो पहले तो उस लॉजिक को समझ लो। मान लो मैं कोई टू डिजिट्स का नंबर यही ले लूँ, फोर्टी फाइव ही ले लूँ, तो फोर्टी फाइव में ये तो वंस का प्लेस है और ये टेंस का, और ये कैसे बन रहा है फोर्टी प्लस फाइव, यानी कि फोर की टेंस प्लेस की डिजिट को तो टेन से मल्टीप्लाई किया और वंस डिजिट को ऐसे ही रखा और दोनों को ऐड कर दिया तो मेरा नंबर तैयार हो गया। अब हमें नंबर नहीं पता, डिजिट्स नहीं पता कि भाई वंस प्लेस पे कौन सी डिजिट आएगी, टेंस प्लेस पे कौन सी डिजिट आएगी, तो उनको तो सपोज करना पड़ेगा। तो मान लो मैं उसकी तर्ज पे यहाँ पे आपको लिखूँ माना इकाई का अंक, माना इकाई का अंक, लेट वंस प्लेस डिजिट, हमने ले ली एक्स, माना दहाई का अंक, लेट टेंस प्लेस डिजिट, समझ रहे हो ना, वंस प्लेस डिजिट। तो ये आप अपना लिख लेना इंग्लिश मीडियम वाले बच्चे, and tens place digit Y है, तो नंबर यानी कि जो संख्या है वो क्या बनेगी, संख्या कैसे बनेगी, दहाई वाले नंबर को दस से गुणा करो और उसमें इकाई वाला नंबर जोड़ दो, तो ये हमारी संख्या बन गई इस तरीके से। क्लियर हो गया? ये क्लियर होना चाहिए। अब कहता है अंक पलटने पर, अंक पलटने का मतलब x की जगह y लगा दो y की जगह x लगा दो, अंक पलटने पर प्राप्त संख्या तो वो हो जाएगी दस एक्स जमा वाई। सुन रहे हो मेरी बात को? जहाँ x था वहाँ y कर दिया, इन दोनों को उल्टा पुल्टी कर दी, क्लियर हो गया। अब इन दोनों का जोड़ छियासठ है, सिक्सटी सिक्स है। बिकॉज किसी नंबर में उसका उल्टा जोड़ दें तो सिक्सटी सिक्स आ रहा है, तो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन आप लिखोगे ten y plus x plus ten x plus y is equal to sixty six. ग्यारह एक्स जमा ग्यारह वाई बराबर है छियासठ, ग्यारह से भाग कर दो, एक्स जमा वाई बराबर है छः। ये पहला समीकरण हमारा बन जाता है, आ, जिसको मैं यहाँ ऊपर नोट कर देती हूँ कि x जमा वाई बराबर है छः। ठीक है, ये तो पहली कंडीशन बन गई, पहला समीकरण। अब जो हमारे अंक हैं वो एक x है और एक y है, बड़ा कौन सा छोटा कौन सा ये नहीं पता, मान लो x को ही बड़ा ले लेते हैं, तो कह रहा है कि दोनों अंकों का अंतर, संख्या के अंकों का अंतर y है, दो है सॉरी, तो x में से y माइनस कर दो तो दो आ जाएगा। ये दूसरा समीकरण बन गया। ठीक है, दोनों को जोड़ दो, y से y कट गया, दो एक्स बराबर है आठ, x बराबर है एट बाई टू यानी फोर, x की वैल्यू को इसमें रख दो तो four plus y is equal to six, छः में से चार गया दो, तो y की जगह दो और x की जगह चार आ गया, संख्या आ गई। भाई संख्या कैसे बनेगी, अब इसको थोड़ा सा मैं छोटा कर दूं। भाई जब मेरा x की वैल्यू आ गई चार, y की वैल्यू आ गई दो, तो संख्या क्या थी, ये वाली थी संख्या रेड ब्लॉक में, दस वाई जमा एक्स, दस वाई जमा एक्स। भाई इकाई का अंक चार आ गया ना, तो संख्या बन गई दस गुणा दो जमा चार यानी कि बीस जमा चार यानी चौबीस, तो संख्या हो गई चौबीस। आप इसको क्रॉस चेक कर सकते हो, अगर मैं चौबीस में इसका उल्टा बयालीस जोड़ूं तो छियासठ आ रहा है और अंकों का अंतर छः है। क्लियर हो गया। कोई भी डाउट रह जाता है तो उसको अपने मन में नहीं रखना है, हेजिटेशन नहीं रखनी है। टेलीग्राम पर मैंने ग्रुप बनाया हुआ है, वहाँ पर आप मुझे बताएं, उसको ज्वाइन करके अपने डाउट्स दें या कमेंट बॉक्स में लिखें। आगे चलते हैं, अब सॉल्व करते हैं बेटा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन। यदि एक वृत्त त्रिभुज ए बी सी की भुजा बी सी को पी पर, सुनो आ, ये एक त्रिभुज है A B C, this is a triangle A B C, दोनों मीडियम वाले बच्चे समझ लो। और ये एक सर्कल है जो इस वाली साइड को तो पी पे टच कर रहा है और ए बी को देखो कुछ ऐसे समझो, ये मैं अगर यहाँ बनाऊँ, एक बार मैं ही बना देती हूँ, ये है ट्राइंगल ए बी सी। ध्यान से देखना, इसको मैं इरेज करती हूँ ताकि आप साथ में एनालाइज कर सको डायग्राम को, थोड़ा बड़ा करके दिखाती हूँ ताकि डायग्राम समझ में आना चाहिए आपको, क्वेश्चन में कुछ भी नहीं है। ए बी सी एक ट्राइंगल है, यहाँ मैंने एक आ, बना दिया भैया सर्कल जो ए बी सी की बी सी साइड को पी पे टच कर रहा है। इस टेंजेंट को जब इसको इसको जब मैं आगे बढ़ाती हूँ तो ये टेंजेंट बन के क्यू बन जाता है और ये थोड़ा सा सर्कल छोटा बन गया और ये जो ए सी साइड है ना, मतलब ये आगे जाएगी तो ये इसको यहाँ आर पे टच कर रही है। तो इस तरह का ये आपका डायग्राम है। आप कुछ ऐसा कह सकते हो कि भैया ये तो एक सर्कल है और ये दोनों इस पर आप देखो तो ये दोनों इसके क्या हैं, आ, मैं कह सकती हूँ कि ये दोनों इसके टेंजेंट्स हैं। पहली बात देखो, मेरी बात को समझना, पहले तो मैं स्टेटमेंट पढ़ के बता दूं, फिर करना क्या है वो बताती हूँ। ये देख त्रिभुज एबीसी की, ये मैंने बता दिया है कि भाई ये इसको पी पे टच कर रहा है, ये क्यू पे टच कर रहा है और ये आर पे टच कर रहा है। सर्कल इसको तीन जगह टच कर रहा है। तो सिद्ध करो, ये चीज़ हमने प्रूव करनी है कि A Q is half of B C plus C A plus A B. मैं होप करती हूँ इंग्लिश मीडियम वाले बच्चों को भी समझ आ गया होगा कि हमें प्रूव क्या करना है कि A Q is half of B C plus C A plus A B. अगर इस हाफ के टू को मैं इधर ले जाऊं, ध्यान से देखना, अगर मैं इस हाफ के टू को इधर ले जाऊं तो मुझे एक्चुअल में ये रिजल्ट प्रूव करना है कि टू ए क्यू यानी जो इस ए क्यू का डबल है वो इस ट्रायंगल के पैरामीटर के इक्वल है। बहुत ध्यान से सुनना, एक बहुत इंपॉर्टेंट रिजल्ट है ये, सब क्वेश्चन ये cbse से उठा रहा है। जो ये ए क्यू का डबल है वो इस ट्रायंगल का पैरामीटर के इक्वल है, ट्रायंगल के पैरामीटर के इक्वल है। अब आपने इसमें एक ही दो बातें समझनी है, केवल एक दो बातें, वो क्या हैं देखो ध्यान से। ए एक सर्कल के बाहर का पॉइंट है और ए क्यू और ए आर टेंजेंट है। तो अगर मैं इसका यहाँ पर प्रूफ दूं, पूरी डिटेल में मैं नहीं लिख रही हूँ, आप लिख लेना। प्रूफ में क्या आ रहा है कि ए क्यू किसके इक्वल है, ए आर के। यहाँ आप रीजन दे देना कि tangent from an external point of a circle, tangents from an external point to circle are equal. तो भाई किसी वृत्त के बाह्य बिंदु से खींची गई स्पर्श रेखाएं बराबर होती हैं, ये आपने लिख देना है। लिख दिया। अब सुनो ध्यान से, अब ये जो बी है ना, ये भी एक एक्सटर्नल पॉइंट है, सर्कल के बाहर है, तो बी क्यू और बी पी भी दोनों टेंजेंट हैं, तो बी क्यू किसके बराबर हो गया, बी पी के। इसी तरीके से तीन तीन जोड़े हैं यहाँ टेंजेंट के, सी एक एक्सटर्नल पॉइंट है और सी पी और सी आर इक्वल है, वह सी पी किसके बराबर है, सी आर के। इन बातों को आपने ध्यान रखना। और अब मैं राइट हैंड साइड, आप लेफ्ट भी ले सकते हो, ए क्यू का डबल ले लो, मैं टू ए क्यू ले लेती हूँ, ठीक है। अब ले लो टू ए क्यू, तो टू ए क्यू का मतलब हो गया A Q plus A Q.
ठीक है। अब ये जो ए क्यू है वो ए आर के इक्वल है, तो एक ए क्यू की जगह मैं ए आर लगा देती हूँ, कोई दिक्कत नहीं है यहाँ तक, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए भाई। मैंने ए क्यू को डबल किया, ए क्यू जमा ए क्यू लिखा, ए क्यू और ए आर की लंबाई बराबर है तो मैंने एक की जगह ए आर लिख दिया। अब ए क्यू को मैं टुकड़ों में, ए क्यू को तो मैं टुकड़ों में लिख दूं ए बी जमा B Q, A B plus B Q, ध्यान देना A B plus B Q, और ए आर को भी मैं टुकड़ों में लिख दूं A C plus C R, A C plus C R हो गया। अब ध्यान दो कि ए बी तो ये हो गया, B B Q C R की जगह चेंज करना पड़ेगा, हाँ सी आर की जगह चेंज करना पड़ेगा। अब ये जो सी आर है, थोड़ा सा मैं यहाँ से इरेज कर दूं कि ये जो सी आर है, क्योंकि देखो मुझे क्या चाहिए, मेरी बात पे ध्यान देना, हमें चाहिए ए बी, ए बी आ गया, हमें चाहिए ए सी, ए सी आ गया, हमें चाहिए बी सी, बी सी नहीं आ रहा, बी सी कैसे आएगा, बी सी आएगा बी पी जमा पी सी, ना यहाँ बी पी है ना पी सी है, लेकिन जो बी क्यू है वो बी पी के बराबर है। ये देखो जो बी क्यू है, जो ये वाला टेंजेंट है बी क्यू, इसकी जगह तो ये बी पी लगा दूं, ठीक है भाई, इस बी क्यू की जगह तो बी पी लगा दूं और सी आर की जगह सी पी। ये मैंने पहले यहाँ पे दोनों बातें आपको बता रखी हैं, इनका इक्वेशन का आप रेफरेंस दे देना। तो यहाँ अब हम क्या करेंगे, ये तो हो जाएगा ए बी प्लस इस ए सी को भी मैं आगे ले आती हूँ। अब इस बी क्यू की जगह मैंने लगा दिया बी पी और सी आर की जगह मैंने लगा दिया पी सी, तो ये बन गया ए बी प्लस ए सी और बी पी प्लस बी सी बन गया B C, two A Q. Two को राइट साइड में ले आओ तो ये आ जाएगा A Q is equal to one by two A B plus A C plus B C, और यही हमने प्रूव करना था। इस रिजल्ट को आप राइट हैंड साइड से भी कर सकते थे। राइट हैंड साइड से कैसे करते हैं, राइट हैंड साइड है बी सी प्लस सी ए, जल्दी से मैं बता देती हूँ, प्लस ए बी का हाफ नहीं ले रही मैं, बी सी के टुकड़े कर दो, बी पी जमा पी सी, ब्लू कलर ले लेती हूँ मैं, दोनों चीज़ें इकट्ठी ले लेंगे, बी पी जमा पी सी, ठीक है, और प्लस सी ए जो है उसको एज इट इज रहने दो, और ये अपना आ गया यहाँ पर ए बी, ठीक है। अब हमें इसको ना ए क्यू में बदलना है, किस में बदलना है, ए क्यू में, तो बी पी की जगह तो बी क्यू लगा दो, इस बी पी की जगह तो बी क्यू लगा दो, और इस पी सी की जगह सी आर लगा दो, प्लस सी ए जमा ए बी। अब इन दोनों को मिलाओ, ए बी जमा बी क्यू ए क्यू बन गया, इन दोनों को मिलाओ, ए सी जमा सी आर ए आर बन गया, और भाई ए क्यू और ए आर बराबर है तो ये ए क्यू जमा ए क्यू बन गया, और ये two times of A Q हो गया, तो ये two times of A Q आ गया, टू को उधर ले जाओ, यही हमने प्रूव करना था। थोड़ा दिमाग का क्वेश्चन है ये क्वेश्चंस, फिर मैं कह रही हूँ आपको कहाँ से लिए गए हैं, आपको इनकी मदद कहाँ से मिलेगी, cbse से, क्योंकि ये सब क्वेश्चंस वहीं से आ रहे हैं। या फिर आपने एग्जाम्पलर लेना है अपना एनसीईआरटी का एग्जाम्पलर या cbse के प्रीवियस ईयर के question papers आपने लेने हैं। तो ये था क्वेश्चन नंबर 29। अब चलते दो क्वेश्चन रह गए इस सेक्शन के, 30 और 31, उनको देखते हैं। अब हम सॉल्व करेंगे बेटा क्वेश्चन नंबर 30 जो ट्रिग्नोमेट्री से बुक से नहीं है और इस क्वेश्चन की स्टेटमेंट रॉन्ग है, मैं आपको पहले ही बता दूं। ये कह रहा है कि यदि साइन थीटा जमा कोस थीटा रूट थ्री है तो सिद्ध करो कि टेंजेंट थीटा जमा कोस थीटा, तो ये कोस नहीं है, यहाँ 101% कॉट थीटा आएगा, ठीक है, 101% यहाँ पर कॉट थीटा आएगा। इंग्लिश मीडियम में भी देख लें, sine theta plus cos theta root three है, then prove that tangent theta plus cotangent theta is equal to one. भाई अभी ये देखो ना, मान लो मैं कह भी दूंगी, भाई तुम कह दो कि मैडम गलत कैसे है, तो भाई हम कह रहे हैं कि टेंजेंट प्लस कॉस वन है, तो कॉस वन होता है अपना जीरो डिग्री पे, तो टेंजेंट जीरो पे जीरो होता है। सुनो मेरी बात, टेंजेंट होता है जीरो पे जीरो, कॉस होता है जीरो पे वन, दोनों को जोड़ोगे वन आ गया। लेकिन जब एंगल जीरो है तो उन पे इन दोनों का जोड़ रूट थ्री थोड़ी आ जाएगा, ठीक है भाई। साइन जीरो पे जीरो होता है, कोस भी जीरो पे वन होता है, तो दोनों का जोड़ तीन रूट थ्री, थ्री नहीं आएगा। तो ये स्टेटमेंट टोटली रॉन्ग है। तो मैं आपको इस क्वेश्चन को कोटेंजेंट से करवाऊंगी। अब हम इसको कैसे करेंगे कि थोड़ा सा हम पहले आइडिया ले लेते हैं कि हमने करना क्या है। हमें गिवन है बेटा कि हमें टेंजेंट थीटा प्लस कोटेंजेंट को वन प्रूव करना है। इसको सॉल्व करके देख लो, sine theta by cos theta plus cos theta by sine theta, LCM ले लो, एलसीएम आ गया साइन थीटा कॉस थीटा, इस कॉस से ये कॉस कैंसिल हो गया, ये बन गया साइन स्क्वायर थीटा, साइन से साइन कैंसिल हो गया, ये बन गया cos square, sine square plus cos square one होता है, ये आ गया one by sine theta cos theta, ये आंसर आ गया। अब अगर नीचे वाला वन हो जाए तो मेरा क्वेश्चन हो गया। अब हमें जो गिवन है अब उस पर फोकस करो। हमें गिवन है कि sine theta plus cos theta root three है, साइन थीटा दो पार्ट में करना है ये क्वेश्चन। अब इसको दोनों तरफ स्क्वायर कर दो, दोनों तरफ स्क्वायर कर दो, तो ये बन गया A square plus B square, बहुत आसान है, प्लस टू ए बी, और रूट तीन से स्क्वायर कैंसिल होके तीन आ गए, sine square plus cos square हो गया one plus two sine theta cos theta is equal to three. इस वन को राइट साइड में ले जाओ तो ये बन गया two sine theta cos theta is equal to three minus one यानी कि टू, और टू से टू कैंसिल हो गया और साइन थीटा कोस थीटा की वैल्यू वन आ गई। किसकी हेल्प से? इस गी ये एक मिनट, इस गिवन की हेल्प से। ये हमें गिवन था ना, इसको यूज करके स्क्वायर करा तो ये रिजल्ट आ गया, और इस रिजल्ट को अब मैं यहाँ यूज कर लूँ तो ये बन गया वन बाय वन यानी वन आ गया। तो ये हम अपनी लेफ्ट हैंड साइड लेकर चले थे और ये हमारी राइट हैंड साइड आ गई। थोड़ा सा जूम करके दिखाऊं तो इस गिवन रिजल्ट को मैंने लिया, स्क्वायर किया, इससे मुझे ये वैल्यू मिली कि साइन थीटा कोस थीटा की प्रोडक्ट वन है।
और उससे फिर मैं इस रिजल्ट पर गई और इसको यहाँ यूज किया तो मेरा आंसर वन आ जाता है। बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, बस आपको आइडेंटिटी आनी चाहिए, थोड़ा लॉजिक लगाना आना चाहिए। इसी में आपको एक इंटरनल चॉइस गिवन है अथवा, और आप देख सकते हो कि ये अथवा है, प्रूव that, सिद्ध करो कि ये इसके बराबर है, तो दोनों मीडियम में ये सेम ही है। क्या प्रूव करना है कि cot A minus cos A by cot A plus cos A is equal to cosecant A minus one by cosecant A plus one. Left hand side ले लो, कॉट ए को आप लिख लो cos A by sine A minus cos A को एज it is लिख लो वन। डिनोमिनेटर में आ जाओ, फिर कॉट ए को चेंज करो cos A by sine A और ये आ जाएगा plus cos A by one. LCM ले लो, अब आप पहले न्यूमिनेटर का एलसीएम ले लो फिर डिनोमिनेटर का। न्यूमिनेटर में एलसीएम लिया साइन ए, तो साइन से ये साइन कट गया कॉस ए, और वन से करोगे तो ये साइन ए हो जाएगा cos A into sine A. अब आ जाओ डिनोमिनेटर में, डिनोमिनेटर में फिर एलसीएम ले लो साइन ए, साइन से साइन कट गया कोस ए और ये हो गया कॉस ए साइन ए, दोनों एलसीएम कट जाएंगे, ठीक है। अब जब ये दोनों एलसीएम कट जाएंगे तो राइट साइड में जो हमारी दो टर्म्स बचेंगे, अब ध्यान से देखना एक बार, ऊपर बचेगा cos A minus cos A sine A, cos A दोनों में से कॉमन, चलो मैं एक बार लिख ही देती हूँ। ऊपर बचेगा cos A minus cos A sine A, नीचे ये वाली टर्म बचेगी cos A plus cos A sine A, दोनों में कॉमन आ रहा है, क्या आ रहा है, ऊपर से कॉस ए कॉमन आ रहा है, तो ये तो बच गया वन माइनस साइन ए, और यहाँ से भी कॉस ए कॉमन आया तो ये बन गया वन प्लस साइन ए, ये दोनों कट गए। राइट साइड में कॉसिकेंट आ रहा है, साइन को कॉसिकेंट में बदलना हो तो साइन से डिवाइड कर दो, ठीक है, इसको थोड़ा ऐसे ले लो तो ये तो बन गया, ऊपर आ गया वन माइनस साइन ए, नीचे आ गया वन प्लस साइन ए, ऊपर भी साइन ए से डिवाइड कर दो और डिनोमिनेटर में भी साइन ए से क्या कर दो, डिवाइड कर दो, और ये इक्वल टू का साइन यहाँ सेंटर में लगा दो। अब इन्हें जब तुम सेपरेट करोगे तो ये वन के नीचे साइन ए आएगा, तो ये बनेगा one by sine A minus sine A by sine A, और ये भी बनेगा one by sine A minus sine A by sine A, one by sine A बन जाएगा कॉसिकेंट ए, ये दोनों कैंसिल होकर minus one cosecant A plus one, और ये आ जाएगी राइट हैंड साइड, ठीक है। पूरा क्वेश्चन एक फ्रेम में मैंने कर दिया है, आप देख सकते हो, बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है। कोशिश किया करो कि टेंजेंट कोटेंजेंट जहाँ है उन्हें साइन और कॉस में बदलो, ठीक है। उसके बाद जो जो मिलता जाता है क्लू करते जाओ भाई, जैसे यहाँ मेरा एलसीएम से एलसीएम कट गया, फिर ये बचा, मुझे क्लू मिला कि भैया कॉमन ले दूँ, कॉमन ले दिया, यहाँ तक आ गई मैं। अब यहाँ तक आ गई तो कोसिकेंट में कैसे बदलूँ, तो मैंने साइन से डिवाइड कर दिया। और अब जल्दी से इस सेक्शन का देखते हैं लास्ट क्वेश्चन, ये हो जाएगा सेक्शन सी पूरा, ये भी डिफरेंट है। एक थैले में 24 गेंद हैं जिनमें एक्स लाल हैं, दो एक्स सफ़ेद हैं और तीन एक्स नीली हैं। एक bag has 24 balls out of which X are red, two X are white and three X are blue. एक गेंद यादृच्छिक रूप से चुनी जाती है, ball is selected at random. इसकी क्या प्रायिकता है कि वह लाल नहीं है और सफ़ेद है? What is the probability that it's not red and it's white? सबसे पहले तो गेंद निकालो कितनी है अपने पास कुल। देखो लाल जमा सफ़ेद और जमा नीली मिला के कुल कितनी गेंदें हैं? 24। लाल हैं एक्स, सफ़ेद है दो एक्स और नीली है तीन एक्स, तीन और दो पाँच और एक छः एक्स बराबर है चौबीस। तो एक्स की वैल्यू आ गई चार। जब एक्स की वैल्यू चार आ गई तो अब आप गेंदों की संख्या निकाल लो। पहले तो निकालो लाल गेंद, लाल गेंद कितनी थी? एक्स यानी चार, रेड बॉल भाई। वाइट बॉल कितनी है? दो एक्स यानी दो चौके आठ, और नीली यानी ब्लू गेंद कितनी है? तीन एक्स यानी कि तीन चौके बारह और आठ बीस और चार चौबीस। अब कोई भी प्रायिकता आप निकाल सकते हो, स्टेटमेंट अपनी लिख लेना। पहली है लाल नहीं है, लाल नहीं है तो या तो सफ़ेद है या नीली है, तो आठ बारह और आठ कितनी हो गई? बीस। भाई आठ जमा बारह बटे कुल गेंद चौबीस, बीस बटे चौबीस, चार पाँच बीस, चार छः चौबीस, फाइव बाई सिक्स आ गया। और सेकंड पार्ट में आपने सफ़ेद गेंद की प्रायिकता बतानी है, तो सफ़ेद गेंद है आठ, कुल गेंद है चौबीस, एट वन जा एट, एट थ्री जा ट्वेंटी फोर और वन बाई थ्री आ जाएगा। क्वेश्चन आसान था बट थोड़ा हटके था। गेंदों की संख्या आपको डायरेक्टली दी नहीं गई थी, जिसे आपने अपना दिमाग लगाकर यहाँ पर अलजेब्रा लगाया और उसके हेल्प से पहले गेंदों की संख्या निकाली, फिर प्रायिकता। तो ये आपके samplepaper कह लो, PRACTICE PAPER कह लो, मॉडल पेपर के तीन सेक्शंस ए बी सी मैंने करा दिए हैं। बाकी के दो सेक्शंस भी मैं जल्द अपलोड करूंगी। ये आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहने वाले हैं। इनको अगर आपको समझ आता है तो अपने ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड्स को ज़रूर शेयर करें और अब मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you.